नमस्कार किसान भाइयों, सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त मनीष Dhakar. किसान भाई आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोकवन गेहूं की अलग अलग वैरायटी के बारे में। किसान भाइयों, जो लोकवन गेहूं होता है वह एक बोनी किस्म का गेहूं होता है, जिसको हम अगेती और पछेती दोनों बुआई के अंदर लगा सकते हैं। और किसान भाइयों, लोकवन गेहूं का जो पकने का समय होता है सौ से एक सौ दस दिन के अंतराल का होता है। किसान भाइयों, बात यह आती है कि सभी किसान भाई लोकवन गेहूँ को लगाना क्यों पसंद कर, आखिर क्या फ़ायदा है इससे? किसान भाई लोकवन गेहूं का एक सिंपल तरीका है, अन्य गेहूं से काफ़ी अच्छा स्वादिष्ट होता है। लोकवन गेहूं का जो टेस्ट होता है वो बाकी गेहूं से अलग होता है दोस्तों, उनसे काफ़ी अलग इसका स्वाद है, काफ़ी अच्छा स्वाद है इसका। किसान भाई, ये खाने योग्य एक वैरायटी है लोकवन गेहूं, जिसको हम लगा सकते हैं। और किसान भाई, यदि उत्पादन की बात करें तो 40 से 45 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से होता है दोस्तों। अब बात करते हैं किसान भाई, जो लोकवन गेहूं होते हैं, आपको लोकवन की कौन कौन सी वैरायटियों को लगाना चाहिए। उनकी अलग अलग कंपनियां हैं, जैसे कि शक्तिवर्धक ब्रांड का लोकवन लगा सकते हैं आप, और दूसरे नंबर पर अजीत कंपनी की 109 वैरायटी आप लगा सकते हैं। और किसान भाई, तीसरे नंबर पर महाको का गोल लगा सकते और चौथे नंबर पर श्री राम वैरायटी लगा सकते हैं आप। बॉम्बे शरबती भी लगा सकते हैं दोस्तों आप, और वी एन आर छः सौ एक भी लगा सकते हैं दोस्तों आप। सिजेंटा न्यू भी लगा सकते हैं किसान भाइयों आप। ये सभी किसान भाइयों आप लोगन की वैरायटियाँ लगा सकते हैं अपने खेत के। तो किसान भाई, ये कुछ छोटी सी जानकारी थी लोगों गेहूं के बारे में, कितनी वैरायटियां होती है उसके बारे में हमने आपको इस वीडियो के अंदर जानकारी दी। यदि आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। यदि चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।